नमस्कार दोस्तों, Bhaskar.G Science में आपका फिर से स्वागत है। जैसा कि हमने लाइसोसोम्स के बारे में आपको बता रखा था, लेकिन एक चीज़ हमने लाइसोसोम के बारे में छोड़ दी। वह क्या छोड़ दिया कि लाइसोसोम्स जो होता है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गाल्जी कॉम्प्लेक्स दोनों से बनता है। उनके द्वारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गाल्जी कॉम्प्लेक्स में जब आप देख रहे थे इस तरह से जो उनके वेसिकल्स थे सिस और ट्रांसफर, यानी कि कर्व उठे हुए कर्व वाले भाग होने के बाद में जो थैलियाँ थी, उन थैलियों में से जो पिंच्ड ऑफ हो रहा था, वही पिंच्ड ऑफ यानी कि टुकड़ा की तरह निकल रहा था, वही आपके लाइसोसोम्स के बन बन रहे थे। तो लाइसोसोम आपका सिर्फ गाल्जी कॉम्प्लेक्स से नहीं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से भी बनता है। अब हम आपको बता देना चाहते हैं कि गाल्जी बॉडी से जो लाइसोसोम्स बनता है वो गाल्जी बॉडी के आ, क्या कहते हैं हम उसके बेसल से यानी थैलियों से बनते हैं। लेकिन जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो लाइसोसोम बनता है, ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम लाइसोसोम जो बनता है ये आपके उनके ट्यूबल से यानी जो ट्यूब से बनता है। हम आपको फिर से एक बार दिखा देना चाहते हैं, इस नाते हमने यह आपको नया वीडियो दिया हुआ है। उस वीडियो का नाम होगा हमारा lysosome part two. लाइस अब आप देखिएगा रफ रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से और आपके गाल्जी कॉम्प्लेक्स से जो पिंच्ड ऑफ बेसल और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गाल्जी कॉम्प्लेक्स से जो आपके ये पिंच्ड ऑफ होकर के जो लाइसोसोम निकलता है उसको हम प्राइमरी लाइसोसोम कहते हैं। यह प्राइमरी लाइसोसोम आप देख लीजिए कि यह फूड पार्टिकल से मिलता है। फूड पार्टिकल से मिलने के बाद में फूड पार्टिकल्स के कण कण को ये अपने अंदर क्या ले कर लेता है, कैप्चर कर लेता है। कैप्चर करके इसके पास में और भी चार सौ प्रकार के यह एंजाइम होते हैं जो बाहर से आने वाले पदार्थों को यह क्या कर देता है, डाइजेस्ट कर देता है। अभी तक अंदर अंदर जो डाइजेस्ट करने वाले पदार्थ हैं हमने आपको भी लाइसोसोम पार्ट वन में बता रखा था, लेकिन वहाँ हमको आत्महत्या की झिल्ली नहीं इसको बताना था। इसको आत्महत्या की झिल्ली या सुसाइड बैग के भी नाम से जानते हैं। उसको क्यों बताते हैं अभी हम आगे बताते हैं, लेकिन पहले आप देख लीजिए। तो यह इसको कैप्चर कर लेता है। कैप्चर करके इनको जो इसमें भोजन के पदार्थ होते हैं उन भोजन के पदार्थों को यह यह भोजन के पदार्थों को यह पचा देता है। पचाने के बाद में जो ज़रूरी पदार्थ होते हैं उन ज़रूरी पदार्थ को यह साइटोप्लाज्म में यानी कि जीव द्रव्य में छोड़ देता है। फिर इसके बाद में रिजिडुअल माने कि बचा खोचा पदार्थ को यह ले जा कर के कहाँ छोड़ देता है। यह जो आपके कोशिका की जो झिल्ली होती है, कोशिका cell wall जो होता है वहाँ तक ये ले जा कर के उसको छोड़ देता है।
कभी कभी क्या होता है कि जब उस लाइसोसोम्स के कुछ झिल्ली की ज़रूरत होती है तो वह झिल्ली मौजूद होती है, तब तो कोशिका में रहेगी, नहीं मौजूद होती है तो कोशिका की जो भित्ति होती है, cell wall जो होता है, उसको भी बाहर निकाल देता है। तो आत्महत्या की झिल्ली या सुसाइड बैग या आत्मलयन क्यों कहते हैं, उसका क्या कारण है? मान लीजिए किसी कारणवश किसी कारणवश अगर लाइसोसोम्स कोशिका में फट जाता है या फटने की स्थिति में आ जाता है तो इस तो उस फट जाता है। अब क्यों फटने की स्थिति में हो जाता है यह, क्यों? क्योंकि यह कोशिका के जीव द्रव्य के महत्वपूर्ण पदार्थों को अब महत्वपूर्ण पदार्थों को खराब होने से बचाने के लिए, कोशिका की मृत्यु होने से बचाने के लिए खुद अपने आप को सुसाइड कर लेता है। इसीलिए इसको हम कोशिका की झिल्ली कहते हैं। क्यों? इसके फटने से इसके फटने से अगर यह फट अगर यह फट गया या फिर यह अपने आप को सुसाइड न किया तो कोशिका फट मर जाएगी। क्यों मर जाएगी? क्योंकि आप इसमें देख सकते हैं कि राइबोन्यूक्लियस, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियस, फास्फेटेज और कैंथेपिसेट और ग्लाइकोसिटिएज और सल्फेटेज, ये आपके इसमें एंजाइम होते हैं। और इन एंजाइमों को भी यह पचाने के लिए इन इन इस इनके इस एंजाइम से संबंधित जितने भी आपके कोशिका में मॉलिक्यूल्स यानी कि पदार्थ मौजूद होते हैं, उनको यह पचाने के लिए, डाइजेस्ट करने के लिए यह सक्षम होता है। इस नाते यह क्या कर देता है कि जब इसको सुसाइड करना होता है यानी कि जब इसको फटना होता है तो यह क्या कर देता है, कोशिका के ये कोशिका की परिधि पर यह पहुंच जाता है। और जब कोशिका की परिधि पर पहुंचने लगता है तो केंद्रक को यह सूचना मिल जाती है कि जितने लाइसोसोम थे सब कहाँ जा रहे हैं, बॉर्डर पर, फटाक से। जैसे यह बॉर्डर पर लड़ाई होती है, जब बॉर्डर पर लड़ाई होती है या किसी से मार घमासान बॉर्डर पर लड़ाई होती है तो सब क्या करते हैं, भाग जाते हैं। ये पहले बॉर्डर पर बॉर्डर को संभालते हैं। तो ये भी क्या करता है, अपने आप को फटने के लिए बॉर्डर को संभालेगी, यहाँ जाता है, यहाँ जाकर ये डिस्ट्रॉय हो जाता है। cell को पता चल जाता है, कोशिका को पता चल जाता है कि अब क्या है कि लाइसोसोम फटने वाला है, इसी नाते और लाइसोसोम फटने वाला है, इसी नाते यह केंद्रक में जो मौजूद जो प्लाज्म प्लाज्म होते हैं, इसी में जो मौजूद एनर्जी होती है, इसी एनर्जी से ही क्या करती है कोशिका, इसी एनर्जी से यह कोशिका आपके अपने डिवीजन के लिए, मतलब कि जीव nucleus के डिवीजन के लिए ही, मतलब केंद्रक अपने कोशिका का जो विभाजन होता है इन्हीं के फटने से ही तो होता है। अब क्या करते हैं, जैसे कहीं लड़ाई होती है तो भाई क्या किया जाएगा, वहाँ ये समझा जाएगा कि अब की तो दुश्मन मरे, दुश्मन शहीद होगा कि तो इस तरफ अपने तरफ के शहीद होंगे। तो क्या होता है कि जो बच्चे खोचे होते हैं उनको सुरक्षित स्थान पर पहुंचाना होता है। तो कोशिका को जीवित रखने के लिए यह तुरंत ही कोशिका का विभाजन nucleus से केंद्रक से चालू हो जाता है। और यह जब फट जाते हैं, ये फट जाते हैं तो इसमें इतने खतरनाक खतरनाक यानी कि तीस से लेकर के पैंतीस से चालीस एंजाइम, तीस से पैंतीस चालीस एंजाइम जो होते हैं ये हाइड्रोलिजेज एंजाइम होते हैं, मतलब जल में घुलनशील वाले एंजाइम होते हैं। और लगभग चार सौ प्रकार के ये आपके प्रोटीन, फैट, लिपिड ये सब डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम होते हैं। और इस इतने प्रकार के एंजाइम होते हैं ताकि जब यह अपना व्यवस्था कर लेता है nucleus, तो nucleus इनके फटने से पहले अपनी व्यवस्था कर लेता है, तो जीव वहाँ का जो है कि यह लाइसोसोम फट जाता है, बाकी जो जीव द्रव्य होता है इनके फटने से यह सब डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जीव द्रव्य डिस्ट्रॉय। इस प्रकार से लाइसोसोम्स आपका आत्महत्या की झिल्ली भी कही जाती है। और आप देख लीजिए जब आत्महत्या ये करने लगता है, मतलब जब यह फटने लगता है तो यह क्या होता है, राइबोन्यूक्लिएज एंजाइम राइबोन्यूक्लिक एसिड में बदल जाता है। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जो होता है, डी राइबो एंजाइम जो होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक में बदल जाता है। फास्फेटेज जो है फास्फेस्टर में बदल जाता है। और कैथेप्सिन्स जो होता है यह आपके प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाता है। ग्लाइकोसिडिएज जो होता है यह पॉलीसैकेराइड एंड ग्लाइकोसाइड में चेंज हो जाता है। सल्फेटेज जो होता है वह सल्फेटिक एस्टर में चेंज होता हो जाता है। इस प्रकार से लाइसोसोम्स को हमको दो पार्ट में बताने का, आपको पार्ट नंबर वन लाइसोसोम भले हमने दे रखा है, अब पार्ट नंबर टू ये हमारा लाइसोसोम है। इसका बताने का उद्देश्य यही था कि लाइसोसोम लाइसोसोम आत्महत्या की झिल्ली भी होता है। कैसे होता है हमने आपको ये विधिवत बता रखा। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक्स जो होगा यह स्फेरोसोम्स होगा।